दोस्तों कैसे हैं आप सब लोग, welcome back to the channel again. Bank में अगर आप जॉब ढूंढ रहे हैं तो आज की वीडियो में मैं कुछ ऐसी चीज़ें आपको बताने वाला हूं जिससे कि आपकी बैंक में जॉब हो सकती है। आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कैसे आप जॉब पा सकते हैं बैंक के अंदर और आपको कहीं ऑनलाइन अप्लाई नहीं करना है, ना ही कोई फीस आपको सबमिट करनी है। डायरेक्टली वॉकिंग करके जाना है एड्रेस पे। फ्रेशर है तब भी आप इन वैकेंसीज़ को चेकआउट कर सकते हैं, एक्सपीरियंस है तब भी इन वैकेंसीज़ को चेकआउट कर सकते हैं। ये वैकेंसी IDFC bank के अंदर निकली हुई है और इन वैकेंसीज़ को आप इजीली अप्लाई कर सकते हैं, डायरेक्टली इंटरव्यू दे सकते हैं वेन्यू पर जाकर। वीडियो पूरी देखिएगा, आखिर तक देखिएगा, तभी आपको समझ में आएगा किस एड्रेस पे जाना है, किस क्वालिफिकेशन पे ये वैकेंसीज है, क्या इसमें रिक्वायरमेंट है, पूरी सारी चीज़ें मैं आपको बताऊंगा इस वीडियो के अंदर। वीडियो शुरू करने से पहले एक आपकी सपोर्ट चाहिए, लाइक सब्सक्राइब बेल आइकन का बटन दबाना ना भूलिएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों स्क्रीन पर नज़र आ रहा होगा ये वैकेंसी IDFC bank के अंदर है और वॉकिंग करके आप इस वैकेंसी को अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई नहीं करना है कहीं, आपको एड्रेस मैं बताने वाला हूं आपको। और देखिए क्या इसमें क्राइटेरिया रहेगा, क्या क्वालिफिकेशन पे वैकेंसीज है, पूरी डिटेल में आपको बताऊंगा। वीडियो आखिर तक देखिएगा। Walking interview associate acquisition manager की वैकेंसी, डेजिग्नेशन का जो नाम रहेगा एसोसिएट एग्जीक्यूशन मैनेजर रहेगा कासा, और ये ज़ीरो से पाँच साल का अगर आपके पास एक्सपीरियंस है सिमिलर फील्ड का तो आप इन वैकेंसीज को अप्लाई कर सकते हैं। मतलब ये है कि अगर आप फ्रेशर हैं तब भी आप इन वैकेंसीज को चेकआउट कर सकते हैं। टोटल पंद्रह वैकेंसीज हैं, सैलरी डिस्क्लोज नहीं की गई है। लोकेशन मुंबई रहेगी, महाराष्ट्र मुंबई, और मुंबई की अलग लोकेशन भी रह सकती है, मतलब अलग सिटीज़ में भी रह सकती है। फ़िलहाल तो मुंबई में जो महाराष्ट्र में सुबूरबन की एक सिटी है वहाँ पे ये वैकेंसीज रहेगी। की स्किल आपके पास क्या होनी चाहिए, saving account, current account, execution, CASA sales, ये सारी आपके पास की स्किल होनी चाहिए। Retail banking, cross selling, field sales, insurance sales, sales management, branch banking, ये अदर की स्किल्स में आपके पास होनी चाहिए। टाइम एंड वेन्यू 26 अक्टूबर को जाना है आपको, 10 बजे से 5 बजे के बीच में चले जाइएगा। Fourth floor A wing, Technopolis knowledge park, Mahakali caves road, Hanuman Nagar, Andheri east, Mumbai four triple zero nine three पर आप जा सकते हैं। कांटेक्ट कर सकते हैं जय भाटिया से जाकर आप डायरेक्टली मिल सकते हैं। What you will do, आपको क्या करना होगा, walking interview associate execution manager CASA 26 अक्टूबर 2023 को ये जो है इंटरव्यू कंडक्ट किया जा रहा है 10 बजे से 5 बजे के बीच में। Fourth floor A wing, Technopolis knowledge park, Mahakali caves road, Hanuman Nagar, Andheri east, Mumbai four triple zero nine three पर आप जा सकते हैं। और देखिए इसमें क्या जॉब डिस्क्रिप्शन रहेगा, कस्टमर को हैंडल करना होगा आपको, सेविंग अकाउंट्स के बारे में बताना होगा, और भी काफ़ी सारी चीज़ें हैं करंट अकाउंट के बारे में, जो चीज़ें हैं वो आपको बतानी होंगी। It will also entail exploring and selling banking product. Banking product जो है वो आपको उस, उनके बारे में बताना होगा और उनको बेचने के बारे में हेल्प करनी होगी, मतलब कैसे बेचे जा सकते हैं उसकी पूरी एक मार्केटिंग स्ट्रेटजी आपको बनानी होगी। बाकी देखिए सारी चीज़ें इसके अंदर दे रखी हैं। जॉब डिस्क्रिप्शन क्या क्या रहेगा, रोल्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ क्या क्या रहेंगी वो भी चेकआउट कर लीजिएगा आप। सेकेंडरी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ भी हैं इसमें, higher degree of marketing, market awareness and understanding of customer needs. Banking की ये इंडस्ट्री रहेगी, सेल्स बिजनेस, बिजनेस डेवलपमेंट का डिपार्टमेंट रहेगा, roles retail and banking sales, retail B to C sales, full time permanent vacancy. कोई भी ग्रेजुएट इस वैकेंसी को अप्लाई कर सकता है। एक बार की एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ चेकआउट कर लीजिएगा, उसके बाद इन वैकेंसीज को चेकआउट आप कीजिएगा अगर आप कर सकते हैं तो। बाकी किसी सपोर्ट की ज़रूरत पड़े मुझे कमेंट बॉक्स में अपना सवाल छोड़ सकते हैं। Thank you very much.